जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG study पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले एनडीए सेकेंड एग्जाम 2023 का जो रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा। रिजल्ट को लेकर बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि सर अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं आया। आपको हम बताएंगे इस वीडियो में कि आप लोग का रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे दोस्तों कि इस बार का जो कट ऑफ है वो कितना रहने वाला है और कितना नंबर लाते तो इस बार हम लोग का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले चलिए हम लोग बात कर लेते हैं रिजल्ट को लेकर, फिर हम कट ऑफ भी डिस्कस करेंगे। रिजल्ट जो है आप लोग को कब तक देखने को मिलेगा, अगर आप लोग को देखा जाए ना पिछले बार वाला का 1 बाई अगर 2023 बैच के अगर देखा जाए एनडीए के रिजल्ट का, तो ये आ गया था मेरे भाई कितने दिन में, ये आ गया था हम लोग के 15 दिन में आप लोग का आ गया था रिजल्ट। यानी कि आप लोग को पता होगा मेरे भाई कि इसका जो पेपर चला था 16 अप्रैल को चला था मेरे भाई, और इसका जो रिजल्ट आ गया था वो क्या आ गया 15 मई को आ गया था रिजल्ट आप लोग को। तो लगभग 15 दिन के अंदर अंदर क्या हो गया था, पिछले बार वाले का रिजल्ट देखने को मिला था। लेकिन इस बार वाला का रिजल्ट अभी तक देखने को क्यों नहीं मिला, आप लोग के मन में चल रहा होगा डाउट। तो यहाँ पर देखो कि इस बार का पेपर जो हम लोग का हुआ था 3 सितंबर को हुआ था, ठीक है, 3 सितंबर को पेपर हुआ था। इस तरह से देखा जाए तो मतलब कि जो होगा मतलब कि 18 सितंबर तक रिजल्ट आप लोग को देखने को मिल जाना चाहिए था, लेकिन रिजल्ट अभी तक नहीं आया। आज देखोगे तो लगभग अभी 26 सितंबर डेट हो गया है, यानी कि आप लोग देखोगे तो वो यहाँ पर 20 दिन से भी ज़्यादा हो गया, 23 दिन लगभग आप लोग बोल सकते हो कि यहाँ पर हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर रिजल्ट अभी तक देखने को क्यों नहीं मिला है, देखो डिले हो सकता है, उनका कुछ अलग रीज़न हो सकता है, लेकिन उनको रिजल्ट जो है ना वो एक महीना के अंदर अंदर देते हैं, ठीक है। कभी कभी हो जाता है कि एक महीना के अंदर देते हैं, और हुआ भी है ऐसा भी, ठीक है। एक बार तो 50 दिन बाद रिजल्ट आया था मेरे भाई। तो ऐसा होता है, कभी कभी लेट होता है, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। मिनिमम आप लोग को ध्यान में रखना है इस चीज़ को, ठीक है, कि कम से कम आप लोग को वेट करना चाहिए मेरे भाई, इस सितंबर मंथ तक वेट करना चाहिए, ठीक है। 30 सितंबर तक आप लोग वेट कर लो, 30 सितंबर तक इसी मंथ में आप लोग का रिजल्ट देखने को मिलेगा, इस बात को आप लोग निश्चिंत रहिएगा। 30 सितंबर तक आप लोग को रिजल्ट 100% देखने को मिल जाएगा, इससे ज़्यादा डिले नहीं होने वाला रिजल्ट, ठीक है। तो ये रिजल्ट कब तक आएगा ये आप लोग को पता हो चुका है, ठीक है। अब चले हम लोग बात करते हैं कट ऑफ को लेकर। कट ऑफ को लेकर हम लोग एक एक चीज़ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि पिछले साल रिजल्ट जो था उसमें कट ऑफ क्या लगा था। तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले एनडीए फर्स्ट की बात करते हैं। एनडीए फर्स्ट 2021 की बात करते हैं तो इस समय जो हम लोग का कट ऑफ लगा था वो लगा था 343 गया था, ठीक है। वहीं सेकेंड 2021 की बात करते हैं तो इस समय जो हम लोग का कट ऑफ लगा था वो 355 गया था कट ऑफ, ठीक है। वहीं हम लोग बात करते हैं फर्स्ट फिर से, ठीक है, फर्स्ट 2022 का बात करते हैं, एनडीए फर्स्ट 2022 का। तो उस समय जो हम लोग का कट ऑफ गया था वो कितना गया था मेरे भाई, वो उस समय हम लोग का गया था 360 के तकरीबन गया था। तो कट ऑफ देखोगे तो यहाँ से बढ़ रहा है। फिर अगर सेकेंड 2022 की बात करोगे, सेकेंड 2022 की, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे भाई, यहाँ पर हो गया था फिर से 316 हो गया था। क्या हो गया था, 316। और हम लोग बात करते हैं एनडीए फर्स्ट 2023 की, ठीक है, यहाँ पर फर्स्ट 2023 यहाँ मैं लिख देता हूँ, ठीक है, फर्स्ट 2023 की बात करते हैं तो इसका जो कट ऑफ गया था मेरे भाई वो गया था कितना, 320 गया था। तो यहाँ पर देखोगे कि कट ऑफ डिपेंड करते हैं पेपर पे, क्या पे, पेपर पे डिपेंड करते हैं, पेपर जैसा आएगा वैसा कट ऑफ लगेगा। तो ये चीज़ आप लोग देख लो कि यहाँ पर कट ऑफ देखो, पहले तो कट ऑफ कम गए थे, फिर बढ़ा फिर बढ़ा, फिर क्या हो गया 2022 वाले सेकेंड पेपर में कम आया, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे फिर से यहाँ पर क्या हो गया पेपर में, ये देखो थोड़ा सा बढ़ा है, फिर क्या होगा इस बार कमेगा मेरे भाई, इस बार ज़्यादा नहीं जाएगा। कितना जा सकता है अप्रॉक्स इस बार का कट ऑफ मैं ये बताता हूँ। ये पिछले कट ऑफ देख लो, हाईएस्ट 360 गया अभी तक 2021 से लेकर 23 की हम बात करते हैं, उसमें सबसे हाईएस्ट जो गया 360, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं गया है। पेपर 360 लेवल वाला इस बार का नहीं था, क्योंकि मैथ आप लोगों को लगे कि हाँ इस बार का मैथ जो थोड़ा नॉर्मल था, लेकिन अगर गेट की बात करते हैं जिसमें कि आप लोग पेपर देखोगे जीके वीके इंग्लिश इंग्लिश, तो उस समय मतलब कि थोड़ा था मेरे भाई क्वेश्चन का लेवल, जो पढ़े उनके लिए तो वो भी कुछ नहीं लगेगा, लेकिन था। तो इस बार की हम बात करते हैं, इस कट ऑफ को देखना चाहते हो, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो, वीडियो को रोक के देख लो, ठीक है। अब देखो हम लोग बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले कि इस बार का कट ऑफ क्या रह सकता है। तो इस बार का कट ऑफ जो बच्चे का अगर 320 से लेकर और 325 के बीच में स्कोर बन रहा है तो वो एसएसबी के लिए प्रिपरेशन शुरू कर दे। मैं यही बोलूंगा कि इस बार का कट ऑफ इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं जाएगा, कितना भी ज़्यादा जाएगा तो ठीक है, इतना नंबर है, आप लोग क्या कर लो एसएसबी के लिए प्रिपरेशन शुरू कर दो। एक और चीज़ आप लोग को होगा पता कि इसमें जो होता है सेक्शनल कट ऑफ, क्या सेक्शनल कट ऑफ जो लगता है मेरे भाई वो कितना लगता है सेक्शनल कट ऑफ, तो दोनों के लिए अलग अलग लगते हैं। एक तो हम लोग का हो जाएगा मैथ हो जाएगा, दूसरा हम लोग का गेट हो जाएगा, ठीक है। मैथ में कम से कम आप लोग को मिनिमम जो लाने पड़ते हैं 75 नंबर, और इसमें जो आप लोग को लाने पड़ते हैं कितना नंबर मेरे भाई, 150 नंबर लाने पड़ते हैं। अगर देखा जाए तो यहाँ पर हो जाएगा मेरे भाई कितना, 225 नंबर, सॉरी 225 नंबर जो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये दोनों के मिला के मिनिमम नंबर जो है, मिनिमम सेक्शनल कट ऑफ है, ये रखा गया, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का क्या मिनिमम नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ को आप लोग समझ गए। और कट ऑफ हमने क्या बताया कि 320 से लेकर कम से कम 325 के बीच में अगर आप लाते हो तो आराम से सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, इतना नंबर तो आपको लाना ही है। अगर देख लो कि 75 है, यहाँ पर 74 आ गया और इसमें भी ज़्यादा नंबर है फिर भी आप फेल हो गए, तो ये मिनिमम पासिंग मार्क है कि इतना नंबर आप लोग को लाना है सेक्शन में। हर सेक्शन में गेट के अंदर 100-150 होना ही चाहिए, मैथ के अंदर 75 होना चाहिए, 74 होगा फेल हो जाओगे, 150 से एक नंबर भी कम होगा फेल हो जाओगे। तो ये सेक्शनल कट ऑफ के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। I hope कि सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे एनडीए सेकंड 2023 एग्जाम के रिगार्डिंग। कुछ भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में हमसे बेझिझक होकर पूछ सकते हो। टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, वहां पर क्यूज, बहुत सारे पीडीएफ, सब कुछ आप लोग को वहां पर देखने को मिलते हैं, हर अपडेट। तो आप लोग ज्वाइन हो जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन में या टेलीग्राम पे सर्च करो @SGSTUDY और ज्वाइन हो जाओ। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो रिजल्ट को लेकर वेट कर रहे हैं, ठीक है। बाकी हम मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।